नमस्कार, मैं मुकेश कुमार। RPSC द्वारा आयोजित 2016 में कॉलेज लेक्चरर एग्ज़ाम, जिसका GEOGRAPHY का सेकंड पेपर आज हम हल कर रहे हैं। ऑनलाइन एग्ज़ाम हुई थी ये। इसमें पहला जो पेपर है वो अपलोड कर दिया है मैंने, अलग-अलग टुकड़ों में है। ये दूसरा पेपर सब्जेक्ट का, और थर्ड जो पेपर है वो जीके का होता है। तो ये सेकंड पेपर हल कर रहे हैं, तो शुरू करते हैं। देखिए इसमें दिया है यहाँ पे 150 क्वेश्चन है। यहाँ पे 2016 का एग्जाम है, पेपर सेकंड है। 150 क्वेश्चन है, ये 75 मार्क्स के हैं टोटल। प्रत्येक क्वेश्चन है वो आधा अंक का था उस समय। पहला क्वेश्चन है, लिस्ट दी गई है दो, मिलान करना है। ये ये कृषि से संबंधित हैं। देखिए हिंदी पहला है इसमें फसलों का सापेक्षिक महत्व किसने आधार माना था, फसली क्षेत्र व पशुओं की संख्या को किसने आधार माना, अधिकतम दूरी और न्यूनतम विचलन विधि। तो ज़्यादातर तो एक या दो आंसर हमें बिल्कुल ही हैं, उसी से अनुमान लग जाता है। तो फसलों का सापेक्षिक महत्व जॉनसन महोदय ने माना था अपने सिद्धांत में। तो इसमें पहला है, इसमें बीएलसी जॉनसन आएगा। फसली क्षेत्र व पशुओं की संख्या को किसने आधार माना था, जेटी कोपोक महोदय ने। और अधिकतम दूरी को अय्यर ने, और न्यूनतम विचलन विधि ये हमें पता ही है वीवर महोदय की है। तो इसमें देखिए ये पहला आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विटलसी ने विश्व को कितने कृषि विभागों में बांटा? ये क्वेश्चन UGC NET में भी आ चुका है और RPSC के पहले जो एग्जाम हुए हैं उसमें भी आ चुका है, काफ़ी बार आ चुका है ये। विटलसी ने 13 कृषि प्रदेशों में बांटा था। अगला क्वेश्चन, नगर प्रदेश शब्द की रचना किसने की थी? सिटी रीजन तो ये देखिए, नगर प्रदेश, नगरमाल अलग अलग शब्द हैं। तो ये पैट्रिक गिडीज महोदय ने सिटी रीजन नाम दिया था। अगला क्वेश्चन, यदि प्रधान नगर की जनसंख्या 20 लाख है तो उस क्षेत्र के चतुर्थ कोटि नगर की जनसंख्या कोटि आकार नियम के अनुसार होगी। तो बिल्कुल आसान है ये, इसमें 20 दिया है और चौथे रैंक का पूछा है, तो इसमें डिवाइड कर देंगे इस हिसाब से, तो कितना होगा, ये आएगा पाँच, पाँच लाख होगी, इसमें चौथा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, नगरीय उपांत के विषय में सही कथन है यह है कि यह अर्बन फ्रिंज, नगरीय उपांत के बारे में पूछा गया है, तो सही कथन कौन सा है इसमें? नगर के चारों ओर उसकी प्रशासनिक सीमा से परे का क्षेत्र होता है, बिल्कुल सही है। उसके चारों ओर का जो क्षेत्र होता है उसे ही नगरीय उपांत कहते हैं। तो प्रमुख रूप से देखा जाए तो रूरल अर्बन फ्रिंज है, ये एक प्रकार से अमलैंड एरिया जो होता है नगर प्रदेश का ही भाग होता है, एक आंतरिक होता है और एक बाह्य भाग होता है, तो उसी के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन, अधिवास भूगोल के अध्ययन में आनुवांशिक उपागम के प्रेषक थे। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है, UGC NET में आने वाला क्वेश्चन है ये। RPSC द्वारा सबसे पहले कॉलेज लेक्चर में ये क्वेश्चन दिया गया है, इससे पहले कोई एग्जाम में नहीं आया हुआ। माइक जैन महोदय हैं, उन्होंने आनुवांशिक उपागम का प्रयोग किया था सेटलमेंट GEOGRAPHY में। अगला क्वेश्चन, क्रिस्टोलर का केंद्रीय स्थान सिद्धांत जिस अभिधारणा पर आधारित नहीं है वह है। देखिए ये हमें ध्यान में रखना होगा कि क्वेश्चन में नहीं है या है क्या पूछा गया है। कई बार आते आते ही हमारा आंसर गलत हो जाता है, तो ये ध्यान में रखना है। क्रिस्टलर का जो केंद्रीय स्थान सिद्धांत है इसमें चार ऑप्शन हैं, कौन सा नहीं है वो पूछा गया है। इसमें देखिए क्षेत्र में सर्वत्र समतल मैदान, सभी जगह समरूप उपजाऊ मैदान, उपजाऊ मिट्टी, समतल मैदान बिल्कुल ठीक है, और ग्रामीण जनसंख्या का वितरण ये भी ठीक है। जलवायु को आधार नहीं माना था उन्होंने, तो ये गलत है, बाकी सही।
आठ का क्वेश्चन देखते हैं। क्रिस्टालर के अनुसार विपणन सिद्धांत के आधार पर के का मान होगा। तो मार्केटिंग के लिए पूछा है इसमें। इसके लिए देखिए सूत्र के द्वारा याद कर सकते हैं, बाजार, यातायात और प्रशासन। तो बाजार या मार्केटिंग के लिए पूछा है तो तीसरा है इसका, इसमें तीन, चार और सात। परिवहन के लिए चार है और प्रशासन के लिए सात है। अगला क्वेश्चन, वेबर के अनुसार परिवहन लागत का आरेखी संबंध होता है। आरेखी संबंध है वो वक्राकार होता है, ये पहला आंसर होगा वक्र रेखी। वेबर महोदय ने अपना न्यूनतम परिवहन लागत का सिद्धांत प्रतिपादित किया था और इसका बाद में इंग्लिश में अनुवाद हुआ थ्योरी लोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज में। अगला क्वेश्चन है, ब्रिक ऑफ बल्क से क्या तात्पर्य है? अच्छा क्वेश्चन है ये। तो इसमें जो परिवहन का कोई केंद्र हो, नोड्स होते हैं, बिंदु होते हैं, मान लीजिए देखिए यहाँ से परिवहन मार्ग द्वारा दूसरे अपने नोड्स केंद्रों पे जाता है और कोई दूसरा मार्ग यहाँ आता है, कोई तीसरा मार्ग भी हो सकता है। और यहाँ पास में मान लीजिए बंदरगाह है या नदी है या तटीय भाग है, तो पहले तो यहाँ सड़क मार्ग था, ये मान लीजिए रेल मार्ग है, यहाँ आकर परिवहन का साधन है वो बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ बंदरगाह है तो जल मार्ग द्वारा जाएगा, या फिर यातायात का साधन कोई दूसरा हो सकता है, जैसे मान लीजिए वायु परिवहन भी हो, इसमें मेडिकल वाली जल्दी खराब होने वाली कोई वस्तुएँ हों, जल्दी पहुँचाने वाली, जीवन यापन के लिए बहुत ज़रूरी हो, तो परिवहन का जो मार्ग बदल गया तो उसे ही ब्रिक ऑफ बल्क कहते हैं। इसमें देखिए परिवहन के एक साधन से दूसरे साधन में अदला बदली। अब बंदरगाह में आगे रेल न तो रेल मार्ग जा सकता है न ही सड़क मार्ग, चेंज हो गया, एक परिवहन मार्ग से चेंज हो जाना दूसरे मार्ग में। अगला क्वेश्चन, वेबर के अनुसार सर्वव्यापी कच्चे माल का उपयोग करने वाले उद्योग की न्यूनतम लागत स्थिति जिसके निकट होती है वह है। सर्वव्यापी कच्चा माल जो कहीं भी उपलब्ध हो जाता है तो वो कहाँ होगा? अगर एक कच्चा माल सभी जगह मिल रहा है तो उसकी स्थिति कहाँ होनी चाहिए? तो इस हिसाब से अपना त्रिकोण प्रतिरूप प्रस्तुत किया था।
एक कच्चा माल है वो सर्वव्यापी है, रॉ मटेरियल, एक थोड़ा दूर मिल रहा है और यहाँ पे मार्केट है। तो इसमें देखिए सर्वव्यापी कच्चा माल सभी जगह मिल रहा है, रॉ मटेरियल, ये रॉ मटेरियल सभी जगह पे है, तो बाजार के निकट स्थिति होगी। इसमें जब दो कच्चे माल हों और एक कच्चा माल बाहर खोने वाला हो और एक सर्वव्यापी हो, तो भी बाजार के निकट ही स्थापित होना ज़्यादा बेहतर स्थिति होती है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। स्मिथ ने अपने औद्योगिक अवस्थिति सिद्धांत में जिन तथ्यों को सम्मिलित किया है वे हैं, तो उसने उत्पादन और मांग दोनों को शामिल किया था। इसमें देखिए बाजारी मांग और उत्पादन लागत दोनों को शामिल किया है। अगला क्वेश्चन, स्मिथ के अनुसार औद्योगिक अवस्थिति के लिए प्राथमिकता का क्षेत्र जिन वक्रों के प्रतिच्छेदन बिंदुओं पर होता है वे कौन से हैं? ये लागत वक्र और राजस्व वक्र। तो इसमें देखिए क्षेत्रीय लागत वक्र और क्षेत्रीय राजस्व वक्र। अगला क्वेश्चन, हूवर के अनुसार उत्पादन लागत के तीन सही अवयव कौन से हैं? तो इसमें ए में दिया है कच्चे माल के एकत्रण की लागत, बी में उत्पादन प्रक्रिया की लागत, सी में उत्पादन के बाजार तक आपूर्ति की लागत और डी में टूट फूट की लागत। तो हूवर ने कच्चे माल को इकट्ठा करने की लागत, उत्पादन की और बाजार तक पहुंचाने की, तीनों को ही माना है। तो इसमें होगा ए, बी और सी। अगला क्वेश्चन, दिए गए चित्र में मूलभूत परिपथ हैं। देखिए ये परिवहन भूगोल से संबंधित क्वेश्चन है। सर्किट पूछा गया है, परिपथ कितने हैं। ये देखिए A B C D E F G, ये क्या है, नोड्स कहलाते हैं, ये केंद्र हैं, और जिनका जो मार्ग है ये ये इनके परिपथ हैं। तो कितने परिपथ बन सकते हैं? परिपथ का मतलब एक पूर्ण रूप से शुरुआत का मार्ग और अंतिम मार्ग आपस में आकर मिल जाते हैं। तो देखिए एक तो ये बन रहा है इसमें ए से बी, सी, डी और ए एक परिपथ बन गया, और ए से सी, डी और ए दो परिपथ इसमें बन रहे हैं, तो इसमें पहला ही आंसर है ये। अगला, किसी परिवहन तंत्र में मूलभूत परिपथों की संख्या एवं उस तंत्र में अधिकतम संभव परिपथों की संख्या के अनुपात में जो संयोजन सूचकांक होता है वह होता है। मूलभूत परिपथ कितने हैं और अधिकतम कितने हो सकते हैं, तो उसमें जब डिवाइड करते हैं तो जो सूचकांक होता है उसको कौन सा सूचकांक कहते हैं, तो ये अल्फा सूचकांक कहलाता है। देखिए इसमें अल्फा, बीटा और गामा अलग-अलग सूचकांक होते हैं। मूलभूत कितने हैं और संभव कितने हैं, उसका अनुपात उसमें जब डिवाइड करते हैं तो उसको अल्फा सूचकांक कहते हैं। अगला क्वेश्चन, मार्को चेन प्रतिमान में यह माना जाता है कि भावी परिस्थितियां निर्भर करती हैं। तो भविष्य की जो परिस्थितियां हैं, फ्यूचर, भविष्य, भावी का मतलब फ्यूचर, भविष्य से, तो वो वर्तमान परिस्थितियों पर ही निर्भर करती हैं। वर्तमान में क्या हो रहा है उसी के द्वारा आगे जो भविष्य में क्या घटित होगा उसका अनुमान लगाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, पूर्ण ऋणात्मक सहसंबंध की स्थिति में संबंधित प्रतिगमन रेखा बनती है। नेगेटिव पूछा है इसमें, ऋणात्मक, एक होता है धनात्मक पॉजिटिव। तो इसमें देखिए ये डायग्राम से समझते हैं, ये है यहाँ पे एक्स और वाई, तो इसमें पूर्ण ऋणात्मक, तो ऋणात्मक स्थिति होगी इस प्रकार से, ये वाली, और धनात्मक में होती है इस प्रकार से। तो बाएं ऊपर से दाएँ नीचे, ये बाएँ, ये देखिए इंग्लिश में समझ सकते हैं आप, from upper left to lower right. अपने राइट हैंड से देख लीजिए, ये होता है इसका राइट और ये होता है लेफ्ट, तो ये लेफ्ट से इस प्रकार, तो ये होगा दूसरा आंसर, ये पूर्ण ऋणात्मक और ये होता है धनात्मक।
अगला क्वेश्चन, लोरेंज वक्र में समवितरण रेखा एक्स व वाई अक्षों के क्रम से जिन प्रतिशत बिंदुओं को जोड़ती है वे हैं। तो इसमें जीरो और सौ को जोड़ती है समवितरण रेखा। अगला, धनात्मक या ऋणात्मक वैषम्य वाले वितरण में केंद्रीय प्रवृत्ति का सर्वोत्तम माप होता है। देखिए केंद्रीय जो प्रवृत्ति है उसका सर्वोत्तम माप माध्य का होता है, मीडियन। ये हमें ध्यान में रखना है, चाहे धनात्मक हो चाहे ऋणात्मक हो। अगला क्वेश्चन, प्रतीप गमन समीकरण y बराबर a पर लघुकृत हो जाती है यदि ये देखिए क्या है, गामा हो, अल्फा बीटा या गामा, इसमें शायद ये उसी का साइन है अल्फा बीटा और गामा में से। इसमें देखिए क्या होगा, y बराबर a पर लघुकृत हो जाती है तो किसमें होगी, तो ये जीरो जब होगा मान तब होता है। देखिए साइन है, मुझे दिखाई नहीं दे रहा क्या ये किसका साइन है, सिंबल है ये। आगे देखिए, संघीय व्यवस्था के प्रकार व देशों का बेमेल युग्म है। तो पारस्परिक हित मैक्सिको, समझौता नाइजीरिया और आरोपित पाकिस्तान, ये चीन में साम्यवादी है, ये गलत है। अगला, स्पाइकमैन के रिमलैंड सिद्धांत का वर्णन जिस ग्रंथ से मिलता है वह है। अच्छा क्वेश्चन है ये और UGC NET में भी काफ़ी बार आ चुका है। अपना रिमलैंड सिद्धांत स्पाइकमैन ने GEOGRAPHY ऑफ पीस, शांति का भूगोल पुस्तक में लिखा था। अगला क्वेश्चन, मैकाइंडर के अतिरिक्त हृदय स्थल संकल्पना से जुड़े अन्य राजनीतिक भूगोलवेत्ता। देखिए RPSC है वो हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो पुस्तक है उनको ऑथेंटिक मानती है। हालांकि हरिमोहन सक्सेना की पुस्तक भी अच्छी है रस्तोगी पब्लिकेशन की, लेकिन जो हिंदी ग्रंथ अकादमी की पुस्तक है उसमें से क्वेश्चन लिए गए हैं। तो इसमें देखिए माइनिंग और हुसन, सेरेवस्की और महान, ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो हार्टलैंड से कौन कौन से जुड़े हुए हैं?
तो इसमें माइनिंग और हुसन महोदय इनसे जुड़े हुए हैं। हार्ट हार्टलैंड से संबंधित अपने अलग अलग विचार प्रस्तुत किए हुए थे। और सेरेवस की है वो वायु शक्ति है और एटी महान है वो समुद्री शक्ति को महत्ता दी थी। इसमें ए और बी आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, उत्तर व दक्षिण कोरिया के मध्य सीमा किस प्रकार की है? देखिए, उत्तरी कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य एक तो विवाद चलता रहता है, तो एक प्रकार से तो ये सीमा कौन सी हो जाती है? उत्तरी कोरिया ज्यामितीय होती है और विवाद चल रहा है तो ये आरोपित है। ज्यामितीय क्यों है? क्योंकि ये अक्षांश का अनुसरण करती है। ये अड़तीस डिग्री थर्टी अक्षांश समानांतर के उसके है और आरोपित है, एक दूसरे आरोप लगाते हैं, तो ए और बी ये सही है इसमें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रोमन भाषाई वर्ग में सम्मिलित है। तो ये सांस्कृतिक भूगोल से लिया गया क्वेश्चन है। सामाजिक और सांस्कृतिक भूगोल दोनों में ही भाषा के बारे में बताया गया है, खासकर सांस्कृतिक भूगोल में ज़्यादा डिटेल से इसके बारे में है। तो रोमन भाषाई वर्ग, इसमें देखिए उर्दू आ गया तो ये भी नहीं होगा, और इसमें ये अलग आ गया थाईलैंड, वियतनाम, इसमें फिर मंगोल आ गया है, ये अलग हो गया है। तो स्पेनिश, पुर्तगाल, फ्रेंच और इटालियन, ये चार का ऑप्शन होगा, क्योंकि वही ये जो स्पेन है, पुर्तगाल है, फ्रांस है और इटली है, ये ये एरिया है प्राचीन काल में रोमन कहलाते थे, रोमन प्रदेश। अगला क्वेश्चन, बोलने वाले लोगों की संख्या के घटते हुए क्रम में विश्व की भाषाएं 2014 के अनुसार पूछा गया है इसमें। तो देखिए, चीनी भाषा जो है मंडारिन है वो सबसे ज़्यादा है, घटते क्रम में पूछा है यानी सबसे ज़्यादा, फिर उसके बाद कम, और उसके बाद फिर इसमें देखिए इंग्लिश है और फिर इसके बाद में हिंदी है। तो ये क्रम है, चौथा आंसर होगा इसमें। अगला क्वेश्चन, यूएसए का अधिकतम सांस्कृतिक विविधता वाला भाग है। तो हमें पता है कि यूएसए में जो 100 डिग्री पश्चिमी देशांतर है उस रेखा के पूर्वी भाग में ही अधिकतम जनसंख्या निवास करती है। तो इसमें देखिए उत्तर पश्चिम और उत्तर पूर्व, दक्षिण पूर्व और मध्य पश्चिम, तो इसमें दक्षिणी पूर्वी जो भाग है वो आएगा, ज़्यादा सही यही है। अगला क्वेश्चन, भाषाई परिवार में सम्मिलित होता है भाषाओं की या का समान क्या होता है? भाषा परिवार में जो भाषा की उद्भव है, व्याकरणीय रूप है, ध्वनि है, तो इसमें ये, ये दूसरा आंसर है इसमें। अगला क्वेश्चन, यदि वॉन थ्यूनेन के प्रतिमान में खेत से बाजार की दूरी को स्वतंत्र मान लिया जाए तो आर्थिक किराए को निर्धारित करती है, इसका प्रतिगमन समीकरण क्या होगा? तो वान थ्यूनेन महोदय ने 1826 में आइसोलेटेड स्टेट में अपना सिद्धांत प्रस्तुत किया था और सात पेटियां बताई थी। और इसमें से देखिए काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, चाहे UGC NET हो, RPSC हो, एक क्वेश्चन अगर सिलेबस में दिया है तो ज़रूर आता है। तो ये देखिए, ये कई बार नगरीय भूगोल में भी होता है और ख़ासकर ये इकोनॉमिक GEOGRAPHY और एग्रीकल्चर GEOGRAPHY में ज़्यादा दिया होता है। तो इसमें y बराबर a minus B x ये दूसरा आंसर होता है। और इसमें जो वान थ्यूनेन का जो मॉडल है उन्होंने उसने जो जोन्स बताए थे उसमें थ्री फील्ड सिस्टम है वो पांचवें जोन में है और सेवन सिस्टम सप्तवर्षीय जो मेखला है वो चौथे सिस्टम में बताया। अगला क्वेश्चन, वान थ्यूनेन के कृषि अवस्थिति मॉडल को यूरोप पर लागू करने वाला भूगोलवेत्ता, अच्छा क्वेश्चन है, ये जॉनसन जोनासन महोदय ने लागू किया था। अगला क्वेश्चन, ये मिलान करना है हमें। देखिए कोटि गुणांक विधि, भारित कोटि गुणांक विधि, प्रामाणिक विचलन विधि और वहन क्षमता विधि। तो कोटि गुणांक विधि रैंक ये केंडाल महोदय की है और भारित कोटि गुणांक विधि ये देश पांडे और स्प्रे की है। प्रमाणिक विचलन विधि, तो विचलन विधि के बारे में पता है, ये सिन्हा, बी एन सिन्हा ने प्रस्तुत की थी। और वहन क्षमता विधि, कैरिंग कैपेसिटी जो मेथड है वो स्टाम्प की है। तो देखिए कौन सा आंसर बनता है इसमें, होगा चौथा आंसर। अगला क्वेश्चन, प्रवास के दूरी व्युत्क्रम नियम को प्रतिपादित किया था, डिस्टेंस लॉ ऑफ माइग्रेशन, काफी बार आ चुका है ये, जेके जीफ महोदय ने प्रस्तुत किया है। अगला क्वेश्चन, प्रतिगमन प्रव्रजन होता है, रिटर्न माइग्रेशन। तो रिटर्न माइग्रेशन का मतलब जो प्रवासी हैं वो अपने स्वदेश वापस लौट आते हैं। तो इसमें देखिए ये अभिप्रेत प्रवासियों का स्वदेश लौटना, इसे प्रतिगमन प्रव्रजन कहते हैं, विपरीत प्रवास भी इसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय प्रव्रजकों के लिए नवीनतम औद्योगिक गंतव्य देश है। जो प्रवासी भारतीय हैं वो कौन-कौन से देशों में अधिक जाने लगे हैं? तो इसमें ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और जापान। अगला क्वेश्चन, कार्यात्मक प्रदेशों को सीमांकित करने में प्रयुक्त प्रवाह विश्लेषण जिनके मध्य प्रवाह की दिशा व गहनता पर आधारित होता है वह क्या है? जो फंक्शनल रीजन है उनके ऊपर आधारित जो प्रवाह विश्लेषण है वो किसके मध्य प्रवाह की दिशा और गहनता पर आधारित है? तो ये प्रधान नगर और उसका जो निचले पदानुक्रम के जो अन्य नगर हैं उसकी गहनता पर आधारित होते हैं। ये, ये होगा इसका तीसरा आंसर। अगला क्वेश्चन, विकास ध्रुव सिद्धांत के मौलिक प्रस्तुत करता थे, ग्रोथ पोल थ्योरी। काफी बार आ चुका है ये, पेरोक्स महोदय का है ये क्वेश्चन, विकास ध्रुव सिद्धांत नेट में भी काफी बार आ चुका है। अगला, प्रादेशिक सीमांकन में सामान्यतः जिस सांख्यिकी विधि का उपयोग नहीं किया जाता वह है, कौन सी सांख्यिकी विधि का प्रयोग प्रदेशों के सीमांकन में हम नहीं करते हैं? तो इसमें चार ऑप्शन हैं, प्रधान घटक विश्लेषण, प्रवाह विश्लेषण, प्रतिगमन विश्लेषण और गुरुत्व विश्लेषण। तो ये प्रतिगमन अलग हो जाता है, इसका नहीं करते, बाकी सभी सही है। अगला, सही कथन का चुनाव करें। सर्वप्रथम ओरबोक ने नगरीय आकार और उसके मध्य कोटि का प्रक्षेपण किया तथा उसके काफी समय बाद जेके जीफ ने इस अवधारणा को औपचारिक रूप दिया।
बी का है कोटि आकार नियम पर ओरबैक व जीफ दोनों ने साथ कार्य किया। सी का है ओरबैक व जीफ दोनों ही कोटि आकार नियम से संबंधित नहीं है। और डी का है जीफ कोटि आकार नियम से संबंधित नहीं है। तो सही कथन कौन सा है? तो इसमें पहला है वो सही है, बाकी सारे गलत हैं। अगला क्वेश्चन चालीस का, जिस प्रकीर्णन आरेख के लिए आकलन की परिमाप त्रुटि अधिकतम होगी वह है। तो इसमें देखिए ये ऋणात्मक दिया है, ये धनात्मक है, तो इसमें ये बिखरा हुआ है और ये बी वाला आंसर होगा इसमें पहला। अगला क्वेश्चन, जिस केंद्रीयता के माप से विचलनों का योग शून्य हो जाता है, काफी बार आ चुका क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। तो माध्य मीन है, इससे विचलनों का योग शून्य हो जाता है। अगला, सर्वाधिक संयोजन वाला परिवहन तंत्र है, ज़्यादा इसमें नेटवर्क हो तो वो कौन सा होगा? देखिए इसमें एक पथ, वृक्ष सम और परिपथ और कोशीय। तो इसमें ज़्यादा सर्किट्स होते हैं वही होता है संयोजन वाला, तो इसमें होगा परिपथ। अगला क्वेश्चन, अप्रचालिक परीक्षण है, नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट किस प्रकार का है? तो ये है काई स्क्वायर टेस्ट, काई वर्ग। अगला क्वेश्चन, दिए गए चित्र में गांव की स्थिति के आधार पर उसका निकटवर्ती विश्लेषण सूचकांक क्या होगा? तो निकटवर्ती विश्लेषण सूचकांक, निकटतम पड़ोसी विश्लेषण है, उसी उसी का क्वेश्चन है ये। तो इसमें देखिए अलग अलग मान होते हैं, इसमें दो दशमलव एक चार सात, दो दशमलव पाँच के होता है, वो पूर्ण समरूप होता है। और इसमें देखिए क्या पूछा गया है यहाँ पे, ये अलग अलग हैं और समान हैं, बिखरे हुए हैं। तो समरूप है, तो इसमें यही आएगा दो दशमलव एक पाँच, ठीक है, ये क्योंकि समरूप दिए हुए हैं सारे। अगला क्वेश्चन है, समकों को किसी स्थिरांक से गुणा करने पर क्या होगा? तो स्थिर अंक से गुणा करने पर माध्य व परिमाप विचलन स्थिरांक के गुणांक के बराबर बढ़ जाएंगे, ये पहला आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, यदि दो चरों के मध्य सहसंबंध का पूर्ण अभाव है तो संबंधित बिंदुओं का प्रकीर्णन होगा। X अथवा y अक्ष के समानांतर सीधी रेखा पर होगा। कोई सहसंबंध है ही नहीं तो बिल्कुल समानांतर ही होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नांकित समकों के लिए कोटि सहसंबंध होगा। तो देखिए इसमें पहला है x है, इसमें हम रैंक दे सकते हैं, लेकिन इसमें कोई रैंक देंगे कैसे देंगे, सब में छः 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 हैं तो ये टुकड़ों में बट जाएगी रैंक, तो शून्य होगा इसका मान, तो शून्य होने पे तो सहसंबंध भी क्या आएगा, शून्य ही आएगा, जीरो आएगा। अगला क्वेश्चन, सत्ता संरचना, पर्यावरण और आर्थिक असमानताओं के मध्य संबंध कहलाता है। ये राजनीतिक पारिस्थितिकी कहलाएगा, पॉलिटिकल इकोलॉजी। सत्ता संरचना, पर्यावरण और आर्थिक असमानताओं के मध्य। अगला क्वेश्चन कारण और कथन से संबंधित है। उत्तरी अटलांटिक महासागरीय जलमार्ग विश्व का सबसे महत्वपूर्ण जलमार्ग है। बिल्कुल सही बात है ये। कारण दिया है कि उत्तर अटलांटिक महासागरीय जलमार्ग विकसित एवं विकासशील राष्ट्रों के समीप लाते हैं। तो देखिए उत्तरी अटलांटिक में एक तरफ तो ये ये देखिए ये अमेरिका है और ये दक्षिणी अमेरिका, और यहाँ पे ये देखिए ये अफ्रीका, यूरोप और ये अटलांटिक महासागर है, इसकी बात हो रही है। यहाँ पे ग्रेट ब्रिटेन, यूके वो वाला एरिया, ठीक है, पुर्तगाल, स्पेन। तो इसमें क्या कर रहे हैं कि विकसित और विकासशील, तो यहाँ पे विकासशील तो कोई है ही नहीं, विकसित ही है। कनाडा, यूएसए और ये यूरोपीय कंट्री और ये जलमार्ग के बारे में पूछ रहे हैं। तो ए सही है और आर गलत है, आर गलत है क्योंकि दोनों ही विकसित है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा देश अपने भूक्षेत्रीय आकार से सही सुमेलित है? ये राजनीतिक भूगोल का सीमाओं से संबंधित क्वेश्चन है, UGC NET में भी काफ़ी बार आया हुआ है। तो रूस विच्छिन्नाकार फ्रेगमेंटेड दिया है, चिली प्रोरप्टेड विस्फोटाकार, पोलैंड कंपैक्ट संयुक्ताकार और फिलीपींस लंबाकार। सही सुमेलित कौन सा है वो पूछा गया है, तो एक ही सही है इसमें, बाकी सारे गलत है। चिली है वो लंबाकार और दीर्घाकार है, तो ये विस्फोटाकार नहीं है, गलत है। रूस विच्छिन्नाकार नहीं है, ये भी गलत है। पोलैंड है वो संयुक्ताकार है, बिल्कुल सही है, और ये भी गलत है, तो ये तीसरा ही सही है इसमें। अगला इक्यावन का सुमेलित करना है प्रस्तावक और सिद्धांत। वेबर का सिद्धांत है, औद्योगिक अवस्थिति का सिद्धांत है, तो इसमें दूसरा आएगा। माल्स का सिद्धांत जनसंख्या का है और वॉन थ्यूनन का सिद्धांत कृषि अवस्थिति का है और क्रिस्टालर का केंद्रीय स्तन सिद्धांत है। काफ़ी बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तो इसमें ये देखिए दूसरा आंसर है इसमें। अगला क्वेश्चन, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की आदिवासी जनसंख्या किससे संबंधित है? तो अंडमान निकोबार निग्रोइड प्रजाति से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, प्रादेशिक नियोजन में ध्येय प्राप्ति मैट्रिक्स, गोल अचीवमेंट मैट्रिक्स पूछा है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, UGC NET में आ सकता है। तो इसमें मॉरिस हिल का प्रमुख योगदान है। अगला क्वेश्चन, औद्योगिक भूदृश्य का आरेख दिया गया है इसमें, तो कौन से आरेख के किस बिंदु पर बाजार स्थिति अनुकूलतम है? बाजार की स्थिति अनुकूलतम किस बिंदु पर होगी, कहाँ पे स्थित होगा इसमें वो देखना है हमें। एक तो ये उत्पादन रेखा है ये वाली, और ये है मूल्य रेखा, कितना मूल्य लगा है।
तो मूल्य कम लगे और उत्पादन ज़्यादा हो, तो ऐसी स्थिति किसमें है? इसमें देखिए सबसे ज़्यादा उत्पादन है वो दो नंबर पे है और मूल्य सबसे कम तीन पे है। तो तीन बिंदु पे मूल्य तो कम है लेकिन उत्पादन है वो भी कम है। तो ये सबसे उपयुक्त स्थिति होती है ये वाली, ये है दो नंबर, तो इसमें होगा दूसरा। अगला, टॉफे के परिवहन विकास मॉडल में अवस्थाएं कितनी हैं? ये परिवहन भूगोल से संबंधित है और टॉफे ने छह अवस्थाएं बताई थी। अगला क्वेश्चन, क्षेत्रीय असमानताओं के मापन की विधियां कौन कौन सी हैं? क्रमकोटि संकलन, चतुर्थक सूचकांक, विचलन सूचकांक, प्रधान घटक, तो ये सारे ही हैं, एक दो तीन चार। अगला क्वेश्चन, बहुभाषावाद संघर्ष से न्यूनतम प्रभावित देश। तो देखिए नाइजीरिया, साइप्रस, वेनेजुएला और बेल्जियम, चार देश दिए हैं इसमें। तो नाइजीरिया में रहा है संघर्ष, साइप्रस में तो अभी भी चल रहा है, और बेल्जियम, ये वेनेजुएला है, इसमें कोई संघर्ष नहीं हुआ, दक्षिणी अमेरिका का देश है वेनेजुएला, और ये पेट्रोलियम उत्पादक देशों में प्रमुख स्थान रखता है। अगला क्वेश्चन, ये सुमिलित करना है, पुस्तकें हैं और लेखक दिए हैं। पॉपुलेशन GEOGRAPHY, पॉपुलेशन GEOGRAPHY है वो क्लार्क महोदय की है। Geography of population, geography of population Trewartha की। Geography of life and death ये स्टाम्प महोदय की है, और the a prelude to population geography ये जेलेंस्की की है। तो इसमें देखिए कौन सा है, ये पहला ही ऑप्शन बन रहा है। अगला क्वेश्चन, एस्टोन्सिया क्या है? तो एस्टोन्सिया जो एक कृषि फार्म है अर्जेंटीना के, उनको कहते हैं। अगला क्वेश्चन, समय तथा दूरी बढ़ने पर अभिगम्यता है वो, समय बढ़ेगा और दूरी बढ़ेगी तो अभिगम्यता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अभिगम्यता है वो घटेगी समय और दूरी बढ़ने पर। अगला क्वेश्चन, प्रवास दूरी तथा जनसंख्या आकार के मध्य संबंध प्रयोग को गुरुत्व मॉडल के द्वारा किसने प्रदर्शित किया था? तो प्रवास और गुरुत्व मॉडल। तो इसमें देखिए मिलर, माल्स और जेलेंस्की तीनों ही नहीं है, तो ये होगा जेके जीफ। अगला क्वेश्चन, परिवहन के आधार हैं। तो परिवहन के आधार परिपूरकता, मध्यवर्ती आपूर्ति का अभाव और विनिमयता। परिवहन के माध्यम सही उत्तर का पहचान कीजिए। परिवहन के माध्यम, परिवहन के आधार कौन कौन से हैं? तो ये पहला, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही है। अपने औद्योगिक अवस्थिति मॉडल के लिए वेबर ने प्रयोग किया था आइसोडोपेन का। बहुत बार UGC NET में भी आ चुका है ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, निम्न युग्मों में से सही सुमेलित है कौन सा है? देखिए जेके जीफ का गुरुत्व मॉडल, ग्रेविटी मॉडल, रोयली का प्रतियोगी प्रवास और स्टोफर का अंतरायली अवसर मॉडल और हैंगरस्टर का न्यूनतम प्रयास सिद्धांत। तो देखिए इसमें सही पूछा है तो जेके जीफ ने तो हमें पढ़ रहा था थोड़ी देर पहले ही, और रोयली तो इसमें हैंगर स्टैंड है वो भी नहीं है, तो क्या होगा सही इसका? स्टोफर का अंतरायली अवसर मॉडल। अगला क्वेश्चन, जनसंख्या विभव संकल्पना का विकास किस विद्वान ने दिया था? स्टीवर्ट और वार्न्स ने। ये आएगा इसमें चौथा, फोर्थ का। अगला क्वेश्चन, रेवेंस्टीन के प्रवास सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो कम दूरी के लिए पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं अधिक प्रवास करती हैं, इसीलिए अपने भारत में जहां ग्रामीण जनसंख्या है तो एक तो इसमें आयु के उपरांत महिलाएं प्रवास करके अधिक जाती हैं और पुरुष हैं वो ज़्यादा दूर तक जाते हैं, महिलाएं हैं वो कम दूर तक ही प्रवास करती हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नांकित भारतीय राज्यों में से कौन सा जनाकिकीय संक्रमण की अंतिम अवस्था में पदार्पण कर रहा है? तो गोवा है वो अंतिम अवस्था में प्रवेश करने की स्थिति में है, क्योंकि इसमें जो मृत्यु दर और जन्म दर है उसमें काफ़ी कमी आई है, जन्म दर बहुत कम है और मृत्यु दर में भी गिरावट आई है। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय स्थल सिद्धांत के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? यह कस्बों के आकार को स्पष्ट करता है, ठीक है। इसका प्रतिपादन किसी भूगोलवेत्ता द्वारा नहीं किया गया, तो यही गलत है, इसमें भूगोलवेत्ता ही थे क्रिस्टालर। अगला क्वेश्चन, ऑगस्टस लोस द्वारा प्रतिपादित सामान्य अवस्थिति सिद्धांत में कौन सी मान्यता सही नहीं है? क्षेत्र एक सपाट समरूप मैदान है, उत्पादन की आपूर्ति लचीली है, ये दूसरा ही गलत है, उत्पाद की आपूर्ति लचीली है, ये मान्यता सही नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो एलिक्स, एमलैंड, स्मेल्स नगर क्षेत्र, हैरिस नगर पृष्ठ प्रदेश और ग्रीन का प्रभाव क्षेत्र। तो ये अमलैंड आंद्रे एलिक्स का बिल्कुल ठीक है और अर्बन फील्ड गिलबर्ट और स्मेल्स ने नाम दिया था, ये भी ठीक है, और ग्रीन महोदय का ये भी सही है। तो ये हैरिस का नगर पृष्ठ प्रदेश ये गलत है। अगला क्वेश्चन, निम्न युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? तो देखिए नगरीय भूदृश्य और क्षेत्रीय विज्ञान, लैंडसाफ्ट और ये दिया है नगरीय पारिस्थितिकी। तो सही पूछा गया है इसमें देखिए, तो इसमें नगरीय पारिस्थितिकी है वो शिकागो विचारधारा, ये सही है। अगला क्वेश्चन, बर्गेस के सकेंद्रीय वलय सिद्धांत में रिहायशी पेटी चार में कौन निवास करते हैं? तो चार में तो एकल परिवार के वास हैं, बेहतर आवास ये भाग है, बेहतर आवास के, तीसरा आंसर होगा। अगला, केंद्रीय स्थल की केंद्रीयता सर्वोत्तम ढंग से चित्रित होती है, तो इसके पृष्ठ प्रदेश में निवासित जनसंख्या के लिए प्रदत्त कार्यों से, चौथा आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं 74 का, निम्न में से किस विद्वान ने भारत की जनगणना 1961 में कस्बों के प्रकार्यात्मक वर्गीकरण के लिए त्रिआधारी आरेख का प्रयोग किया था? अच्छा क्वेश्चन है ये। तो ये मित्रा महोदय हैं, ए मित्रा, उन्होंने किया था ये त्रिआधारी आरेख भारत की जनगणना 1961 में टाउन के फंक्शनल वर्गीकरण के लिए। अगला क्वेश्चन, प्रादेशिक नियोजन की अवधारणा के संस्थापक कौन थे? तो ये बी मैकोय महोदय ने प्रादेशिक नियोजन की अवधारणा का प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन, निम्न भूगोलवेत्ताओं में से किसका संबंध स्थानिक विचारधारा से नहीं है? स्पेटियल स्कूल ऑफ थॉट, तो इसमें हैंगरस्टैंड, बेरी और क्रिस्टालर इनका है, स्टाम्प महोदय का नहीं है। अगला क्वेश्चन, नियोजन प्रक्रिया की गतिविधियों का निम्नलिखित में से कौन सा कर्म सही है? तो इसमें होगा चौथा ऑप्शन, प्रत्यक्षीकरण, प्रकटीकरण, परियोजना निर्माण और क्रियान्वयन। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो मार्क्स का ऐतिहासिक भौतिकवाद ठीक है, लोस का नवाचार विश्रण ये हैंगरस्टैंड का, ये ही गलत है इसमें, लोस का नहीं है। रोस्टो का आर्थिक विकास और गोल्ड का पर्यावरण विकास के लिए ठीक है सारे, तो इसमें दूसरा ही है, सुमेलित नहीं है पूछा है तो दूसरा। अगला क्वेश्चन 79 का, निम्न में से कौन सा लक्षण क्रोड उपांत निर्देश से सुमेलित नहीं है? कोड उपांत मॉडल, इसमें क्रोड प्रदेशों का विकास व समृद्धि उपांतों की कीमत पर नहीं है। क्रोड उपांत निर्देशों में आर्थिक संबंधों पर जोर दिया जाता है। क्रोड उपांत में तीव्र भूभागीय विषमताएं पाई जाती हैं। तंत्र के दोनों विषमकारी भागों में संलग्नता व अंतःक्रियाएं विद्यमान रहती हैं। तो ये तीनों तो सही हैं, ये पहला है वो गलत है। अगला, वॉन थुनन के कृषि भू उपयोग मॉडल में सातवीं पेटी जिसे व्यक्त करती, तो सातवीं पेटी अंतिम पेटी है, बंजर भूमि से संबंधित है। अगला, निम्न युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है पूछा है।
तो सांख्यिकीय तकनीक, अनुभविक तकनीक और परिमाणात्मक गुणात्मक तकनीक और एकल तत्व तकनीक। तो सांख्यिकीय बीवर है, अनुभविक तकनीक जोनासन और परिमाणात्मक ये भी ठीक है। ये चौथा है, ये सही नहीं है। अगला question, location of economic activities ग्रंथ का लेखक। तो इसमें लोकेशन ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज ग्रंथ है, हमें पता है हूवर महोदय की है ये पुस्तक, ग्रंथ के लेखक हैं हूवर। अगला क्वेश्चन, वेबर के अनुसार पदार्थ सूचकांक पूर्णतः एक के बराबर हो तो औद्योगिक अवस्थिति का सही विकल्प कौन सा होगा? पदार्थ सूचकांक एक का मतलब होता है कि जो माल हम उत्पादित करते हैं और जो कच्चा माल होता है उसमें कितना लागत या जो भार होता है टोटल और उत्पादन माल की लागत और भार होता है वो बराबर होते हैं, तो उसका सूचकांक एक होता है। तो एक होने पर उद्योग कहाँ लगाया जाए? तो ऐसी स्थिति में उद्योग हैं कच्चे माल, बाजार और इन दोनों के मध्य कहीं भी लगा सकते हैं। बीच में या तो पदार्थ कच्चे माल के समीप भी लगा सकते हैं, बाजार के समीप भी लगा सकते हैं या बीच में भी लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? वेबर का न्यूनतम लागत सिद्धांत, हूवर का परिवहन लागत सिद्धांत, स्मिथ का आचरण और फेटर का बाजार क्षेत्र। तो ये गलत है स्मिथ वाला। अगला क्वेश्चन, निम्न कथनों में से कौन सही है? सही पूछा गया है। तो बाजार संतुलन मांग व आपूर्ति वक्रों के प्रतिच्छेदन बिंदुओं से चिन्हित होता है। तो ये पहला ही सही है, मांग और आपूर्ति का जो प्रतिच्छेदन बिंदु होता है उसे चिन्हित होता है बाजार संतुलन, बिल्कुल ठीक है। अगला, परिवहन प्रणाली के विकास की अवस्थाओं का सही क्रम कौन सा है? तो इसमें होगा सहजीवन, अविभावी और सहायक, ये दूसरा ऑप्शन होगा ये वाला। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है, गलत कौन सा है वो पूछा है। जाल प्रतिरूप स्थानिक अंतःक्रियाओं के रूप को नियत करने में सहायक नहीं है, तो ये सहायक है, तो यही सही नहीं है इसमें, बाकी सही है सारे। अगला, निम्न में से कौन सा कथन राजनीतिक भूगोल की परिभाषिक संकल्पना के बारे में सही है?
तो क्षेत्र व क्षेत्रीयता अविभाज्य रूप में अंतर संबंधित हैं, ये चौथा, ये सही है इसका। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी विशेषता राष्ट्र राज्य से संबंधित नहीं है? नेशन स्टेट से संबंधित कौन सी विशेषता नहीं है? इसमें तीसरा आंसर होगा, यह चरम भौगोलिक अनुभूति नहीं है। ये नहीं है अभी पूछा है तो ये गलत है इसमें, ये नहीं है। अगला, निम्न में से कौन सा कथन सही है? ये सीमा से संबंधित क्वेश्चन है, राजनीतिक भूगोल का ही क्वेश्चन है। सीमांतों व सीमाओं का प्रयोग भौगोलिक साहित्य में पर्यायवाची शब्दों के रूप में होता है। सीमाएं संप्रभुता का आवश्यक अवयव नहीं है। संप्रभु राज्य सीमाओं द्वारा विभाजित होते हैं, संप्रभु राज्य सीमांतों द्वारा विभाजित होते हैं। तो सही कौन सा है इसमें? पहला भी गलत है क्योंकि सीमांत और सीमाएं अलग अलग होती हैं, पर्यायवाची नहीं है। सीमाएं संप्रभु का आवश्यक अवयव नहीं है, ये भी गलत है। संप्रभु राज्य सीमाओं द्वारा विभाजित होते हैं, ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, नरजातीयता के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है पूछा है, गलत कौन सा है उसके बारे में। इसमें देखिए कौन सा सही नहीं है। कोई अकेली विशेषता नरजातीयता को इंगित नहीं करती। नरजातीयता क्षेत्रीय सांस्कृतिक विविधता का प्रमाण है। भूभागीय पृथक्करण नरजातीय पहचान का एक सबल व पुष्टिकारक लक्षण है। कोरियावासी कोरियाई में रहते हुए एक नरजातीय वर्ग के रूप में पहचाने जाते हैं। तो इसमें देखिए ये चौथा ऑप्शन है, ये गलत है। कोरियावासी कोरिया में रहते हुए इसको कोई ये नहीं कह सकते कि वे कोरियाई प्रजाति है, ये नहीं कहा जा सकता है। आ, कोई अकेली विशेषता भी नहीं है, काफ़ी विशेषताएं भी होती हैं और सांस्कृतिक विविधता होती है उसकी। पहला, दूसरा, तीसरा सही है, ये चौथा सही नहीं है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सांस्कृतिक पारिस्थितिकी के संबंध में सही नहीं है? तो देखिए ये नहीं है, नहीं है वाले क्वेश्चन ज़्यादा आ रहे हैं, तो ये हमें ध्यान में रखना है एग्जाम में कि क्या नहीं है पूछा है या क्या है पूछा है। इसमें देखिए इसका संबंध सांस्कृतिक वर्ग व इसके प्राकृतिक पर्यावरण से है। यह मानव समाज में अनुकूलनीय प्रक्रियाओं का अध्ययन है। सभी समाज समान सामाजिक विकास अवस्थाओं से गुजरते हैं। यह मानव पारिस्थितिकी का उपसमूह है। तो नहीं, सही नहीं है। तो सभी समाज समान सामाजिक विकास अवस्थाओं से गुजरते हैं, समान नहीं हो सकती, अलग-अलग होती हैं, जरूरी नहीं है कि समान ही हो। अगला, सांस्कृतिक क्षेत्रों का सही अवरोही पदानुक्रम UGC NET में आ चुका है ये क्वेश्चन पहले भी। तो इसमें देखिए सांस्कृतिक मंडल, उसके बाद परिमंडल और फिर सांस्कृतिक प्रदेश, कल्चरल वर्ल्ड, रिलम और रीजन, ये पद पदानुक्रम के अनुसार है। कौन सा पदानुक्रम अवरोही पूछा है इसमें, डिसेंडिंग, घटते क्रम में। सांस्कृतिक मंडल, फिर परिमंडल और फिर प्रदेश। अगला क्वेश्चन, नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट, अप्रचालित परीक्षण इस नाम से भी जाने जाते हैं। इसको वितरण रहित कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फ्री, दूसरा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें चार में से तीन सही हैं, बाकी एक गलत है। मार्कोनी प्रक्रियाएं एक संक्रमण प्रायिकता आव्यूह में चित्रित होती हैं। मार्को प्रक्रिया यादृच्छा व क्रमबद्ध दोनों प्रभावों का परिणाम है। मार्को श्रृंखला निदर्श में एक समान टी की स्थिति अपने पूर्ववर्ती समय की स्थिति पर निर्भर रहती है और उच्चतर क्रमों की श्रृंखला मार्को श्रृंखला निदर्श में निर्देशित नहीं की जा सकती। तो ये निर्देशित की जा सकती है, ये गलत है, चौथा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 96 का। उस स्थिति में जब दो प्रतिगमन रेखाएं एक दूसरे को पूरी तरह ढक लेती हैं तब सहसंबंध का मान होगा। दो प्रतिगमन रेखाएं एक दूसरे को काटती हैं, पूरी तरह ढक लेती हैं, तो उसका मान एक होगा। अगला, निम्न युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तुलनात्मक निर्णय नियम थर्स्टन का, स्केलोग्राम विश्लेषण गटमैन, मिश्रित मानक विधि गिलफोर्ड की और सामाजिक दूरी मापन तकनीक लिकर्ट की। तो सुमेलित नहीं है ये लिकर्ट, ये गलत है इसमें, बाकी सारे सही है। अगला क्वेश्चन सुमेलित करना है, स्थानांतरित कृषि के अलग अलग देशों में क्या नाम है?
चेन्ना श्रीलंका में कहते हैं, और नगासु सूडान में, रोका ब्राज़ील में और इंडोनेशिया में हुमा। तो ये पहला चार, ये चार का ही ऑप्शन है इसमें। अगला क्वेश्चन 99 का मिलान करना है। मूल्य, अवस्थिति, लागत और सुविधा। तो इसमें देखिए मूल्य सुविधा से अवस्थिति, मूल्य, सॉरी ये देखिए मूल्य तो होगा लागत या भाड़ा, मूल्य होगा लागत या भाड़ा, दूसरा आएगा इसमें। और अवस्थिति है वो सुविधा और लागत, अवस्थिति और सुविधा, सुविधा है वो समीपता, ये चौथा ऑप्शन होगा इसमें। अगला क्वेश्चन ये भी सुमेलित करना है, अच्छा क्वेश्चन है। कार्ल हाउसोफर, मैकाइंडर, रेटजेल और ईसा बोमेन। तो काफ़ी बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ चुके हैं। भू राजनीति से संबंधित है ही ये कार्ल हाउसोफर, मैकाइंडर का हार्टलैंड थ्योरी है ही, और रेटजेल की लेबेंसराउम वासस्थान की अवधारणा, और ईसा बोमेन की the new world problems in political geography. तो ये पहला ही ऑप्शन बन रहा है इसमें। अगला क्वेश्चन 101, प्रवासन नियमों को बनाने वाला पहला विद्वान कौन था? तो ये रेवेंस्टीन ने ही बनाए थे प्रवास के नियम। अगला क्वेश्चन, ली के विचार में निम्नलिखित में से कौन से कारक प्रवास के लिए उत्तरदायी हैं? उत्पत्ति क्षेत्र में क्रियाशील कारक, गंतव्य स्थान पर क्रियाशील कारक, कारक जो अंतस्थ के रूप में क्रियाशील हैं, व्यक्तिगत कारक जो व्यक्तियों के लिए विशिष्ट हैं। तो कौन कौन से इसमें सही है? उत्पत्ति क्षेत्र में क्रियाशील कारक सही हैं, गंतव्य और कारक अंतस्थ में हैं, व्यक्ति सारे ही सही हैं इसमें, चारों ही सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जनसांख्यिकीय संक्रमण मॉडल है जो जन्म दर और मृत्यु दर के स्तरों के विकास का वर्णन करता है, जो विकसित देशों के संदर्भ में विकसित किया गया है, जो जनसंख्या वृद्धि के विश्वव्यापी मॉडल के रूप में स्वीकृत किया गया है, जो प्रक्रम में चार अन्य अत्यंत रीतिबद्ध प्रावस्थाओं को सूचित करता है, तो कौन से सही है? देखिए इसमें विश्वव्यापी मॉडल के रूप में स्वीकृत किया गया है, विश्वव्यापी जनसंख्या के रूप में इसमें और ठीक है, जो विकसित देशों के संदर्भ में, तो ये विकसित और विकासशील सभी के लिए है, तो दूसरा एक गलत है, एक, तीन और चार सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित परिस्थितियों पर विचार कीजिए। अति निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर, मृत्यु दर की अपेक्षा अधिक जन्म दर, अति उच्च जन्म और मृत्यु दर, निम्न जन्म और मृत्यु दरें। तो ये किसी देश का जनांकिकी संक्रमण क्रम का अनुसरण करता है, तो इसमें ये पहला ही है। सबसे पहले तीसरा है अति उच्च जन्म दर और मृत्यु दर। सबसे पहले जो पिछड़ी अवस्था में होता है तब ऐसी स्थिति आती है। उसके बाद मृत्यु दर की अपेक्षा अधिक जन्म दर, मृत्यु दर में कमी आती है, जन्म दर वैसी रहती है। दूसरी स्थिति इस प्रकार की रहती है विस्फोटक अवस्था, और उसके बाद निम्न जन्म और मृत्यु दर दोनों में गिरावट आती है, और उसके बाद अति निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर। तो ये चार अवस्थाएं पहले थी। उसके बाद पांचवी अवस्था कोलिन क्लार्क महोदय ने प्रस्तुत की थी। तो इससे संबंधित क्वेश्चन जनसांख्यिकी संक्रमण का सिद्धांत नोटेस्टीन और थॉम्सन और नोटेस्टीन महोदय ने प्रस्तुत किया था। इससे रिलेटेड क्वेश्चन लगभग आता है UGC NET में एक बार, सॉरी एक क्वेश्चन आता है हर बार। तो इसकी स्थिति ये पहला है, आंसर है इसमें। ये आगे 105 का क्वेश्चन देखते हैं। इसमें डायग्राम दिया है, जन्म दर दी गई है और मृत्यु दर दी गई है, और तीसरी स्थिति क्या है ये देखिए, मृत्यु दर है और तीसरी स्थिति है ये सकल जनसंख्या कितनी है इसकी, तो ये चौथा आंसर इसमें होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विद्वान के अनुसार भारतीय गांवों के आकार की कार्यात्मक तथा सामाजिक समष्टि की अवधारणाओं पर आधारित है? तो ये सिंह, के एन सिंह ने बताया था ये। 107 का क्वेश्चन देखिए, जी के जीफ के अनुसार प्रधान नगर की संभावित जनसंख्या की गणना किस सूत्र के द्वारा की जाती है? तो ये P one sigma P upon sigma एक अपॉन are, ये सूत्र है इसका।
अगला क्वेश्चन देखिए, ये नगरीय भूमि का बर्गेस का सकेंद्रीय वलय सिद्धांत दिया गया है, तो ये एक्स द्वारा चिन्हित क्षेत्र क्या है? तो ये निम्न वर्गीय आवास को प्रदर्शित करता है। ये लगभग तीसरी पेटी है, सीबीडी के बाद उसके बाद दूसरा और ये तीसरा। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय स्थल सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन केंद्रीय स्थल के इर्द गिर्द वस्तु वितरण क्षेत्र का सही वर्णन करता है? तो केंद्रीय स्थल द्वारा जिन अधिकतम दूरी के बिंदुओं तक वस्तु प्रदान होती है उन्हें जोड़ने वाली रेखा से घिरा हुआ क्षेत्र, ये तीसरा आंसर सही है। अगला क्वेश्चन, के बराबर तीन, तो ये देखिए फिर से रिपीट हो रहा है, बाजार सिद्धांत है, और के बराबर चार है वो परिवहन और यातायात, और सात प्रशासनिक सिद्धांत का। अगला क्वेश्चन, ये बहुनाभिक सिद्धांत हेरिस और उलमान का, और इसमें ए जो क्षेत्र है अंतस्थ पेटी है, ये किसको निरूपित करती है? देखिए इसमें तो ये है बहिर्वर्ती कार्य क्षेत्र, इसको अंतस्थ पेटी भी कहते हैं। ये जो एरिया है ये वाला है, और ये तीसरा तीसरा पार्ट है, तीसरी पेटी है ये, जो निम्न आय वर्ग के लोगों से संबंधित है। ये छठा है, ये भारी विनिर्माण है, ये सैटेलाइट टाउन, और ये बाह्य औद्योगिक क्षेत्र है। और ये ए में जो है ये सातवीं पेटी है इसकी, ये इसके बारे में पूछा है, तो ये बाह्य कार्यवर्ती क्षेत्र है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो कोटि आकार नियम जेके जीफ का है, ठीक है, फुटकर नियम रैली का है, और सन्नगर पैट्रिक गिडिंग्स का, वरनगर ये गलत है, बर्गेस दिया है। अगला, इसमें पूछा है सुमेलित नहीं है, सकेंद्रीय वलय सिद्धांत, खंड सिद्धांत होमर का सही है, क्रिस्टलर का है, ये गलत है, बर्गेस का है सकेंद्रीय सिद्धांत। अगला, सस्य संयोजन विश्लेषण में निम्नलिखित में से न्यूनतम विचलन विधि, तो न्यूनतम विचलन विधि वीवर की है। कुछ देखिए शुरुआत में एक क्वेश्चन था जिसमें मिलान करना था, उसमें दिया था ये। तीन खेत प्रणाली का तात्पर्य क्या है? तो तीन खेत प्रणाली वान थ्यूनन ने पांचवी पेटी में बताई है। इसमें कृषि भूमि, चरागाह भूमि और पड़ती भूमि का ही समान अंश होता है।
अगला, 1972 में कोस्त्रोविकी ने कृषि प्रकारिकी हेतु जो कूट और सूत्र दिया था, तो इसको तो डिलीट कर दिया है, ये डिलीट हो चुका है आरपी RPSC द्वारा। अगला, ग्रेट ब्रिटेन का प्रथम भू उपयोग सर्वेक्षण डडले स्टाम्प महोदय ने प्रस्तुत किया। आसान क्वेश्चन है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, 1925 में संयुक्त राज्य अमेरिका को तेरह कृषि प्रदेशों में बेकर महोदय ने बांटा था। अगला क्वेश्चन, कोस्त्रोविकी द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में प्रस्तुत विश्व में कृषि के प्रकार, तो इसमें देखिए पाँच प्रथम चरण के सही है, बीस द्वितीय चरण के और पचपन तृतीय चरण के, सारे ही सही है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी कृषि ह्रासमान प्रकृति की है और उसका महत्व लगातार घट रहा है? तो स्थानांतरित कृषि है वो लगातार कम हो रही है क्योंकि ये जनजातीय लोगों द्वारा की जाती थी। अब जो जनजातियां हैं वो वर्तमान आधुनिकता के संपर्क में आ रही हैं, तो स्थायी रूप से वो बसने लगे हैं, तो इसका महत्व घट रहा है। अगला क्वेश्चन, सामूहिक कृषि की अवधारणा, तो सामूहिक कृषि की अवधारणा ये बोल्शेविक क्रांति के बाद रूस में हुआ था इसका प्रादुर्भाव। वान थुनन ने कृषि भूमि उपयोग सिद्धांत 1826 में प्रस्तुत किया था। वान थुनन के मॉडल में सप्तवर्षीय चौथी पेटी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, परिवहन भूगोल, इसमें ये यातायात आरेख है और ए और बी की ओर जाता है तो कौन सा ज़्यादा लाभप्रद होगा? तो इसमें देखिए एक तरफ ये दूरी है यहाँ पे और ये लागत है, दूरी और लागत दर्शाई गई है। तो इसमें कॉस्ट और दूरी से संबंधित देखिए, तो इसमें ये चौथा है, ये सबसे उपयुक्त होगा। अगला क्वेश्चन, किसने परिभाषित किया राजनीतिक भूगोल राजनीतिक दृष्टि से संगठित क्षेत्रों, उनके संसाधनों, विस्तार एवं उन कारणों से संबंधित है जिसके कारण एक विशिष्ट भौगोलिक स्वरूप का विकास होता है? तो ये पॉन्ड्स की है परिभाषा।
हालांकि परिभाषा इतनी नहीं आती है, लेकिन पूछ भी लेते हैं। तो हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो पुस्तक है राजनीतिक भूगोल की, उसमें दी गई है परिभाषा पॉन्ड्स की। अगला क्वेश्चन, जिसका अधिकार पूरी यूरोप पर है उसका वक्ष स्थल पर आधिपत्य है, जिसका अधिकार वक्ष स्थल पर है उसका विश्व द्वीप पर है, और इसका विश्व द्वीप पर है उसका विश्व पर आधिपत्य है। तो बहुत ही बार UGC NET में आ चुका है ये विश्व द्वीप वक्ष स्थल हार्टलैंड से संबंधित है, तो ये मैकाइंडर का कथन है। जो पूरी यूरोप पर शासन करेगा वो हार्टलैंड पर अधिकार रखेगा और विश्व द्वीप पर करेगा, और विश्व द्वीप पर करेगा वो समस्त विश्व पे। बहुत ही बार आ चुका है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, मैकाइंडर ने हार्टलैंड सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया था? तो ये देखिए इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, 1919 में किया था, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। 1904 में उन्होंने एक शोध पत्र प्रस्तुत किया था, geographical pivot area of the history, और उसके बाद 1919 में डेमोक्रेटिक आइडियल्स ऑफ रियलिटी में उन्होंने हार्टलैंड शब्द का प्रयोग किया था। और हार्टलैंड शब्द है वो जेम्स फेयरग्रीव महोदय ने 1915 में दिया था। तो इससे पहले काफ़ी बार एग्जाम हुई थी 10 वर्षों पहले, तो 1904 आंसर मान लेते थे, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। तो RPSC ने भी इसको डिलीट कर दिया है, ये डिलीट हो गया क्वेश्चन, क्योंकि सही आंसर इसमें है ही नहीं 1919। अगला क्वेश्चन, रिमलैंड सिद्धांत का प्रतिपादन स्पाइकमैन ने किया था GEOGRAPHY ऑफ पीस में। अगला क्वेश्चन, ये देखिए ये परिमंडल हैं दर्शाए गए हैं इसमें, तो ये सांस्कृतिक परिमंडल हैं, तो बुक का स्कैन किया हुआ है ये, अब इसमें अच्छे से दिखाई भी नहीं दे रहा है, पता नहीं चल पा रहा है यहाँ पे कौन सा क्या है। तो इसका आंसर रसेल और निफेन व प्रूट, ये दूसरा आंसर माना था RPSC ने। थोड़ा सा जूम करके देखने की कोशिश करते हैं क्या है इसमें। देखिए सही पता नहीं, ये यूरोपीय है और इसमें सही से पता नहीं लग पा रहा है, तो डायग्राम का अच्छे से अध्ययन किया तभी पता लग पाता है। इसमें RPSC ने दूसरा आंसर माना था। अगला क्वेश्चन, सांस्कृतिक परिमंडलों को दर्शाया गया है अलग अलग प्रशांत महासागरीय। तो सही क्रम पहचानना है हमें इसका, तो कौन कौन सा पहले है कौन बाद में है। तो इसमें देखिए ये एक नंबर में है पोलिनेशियाई, उसके बाद माइक्रोनेशिया, दूसरा ये माइक्रोनेशिया, ये पोलिनेशिया, और तीसरा है मेलानेशिया, और चौथा है ऑस्ट्रेलियाई। तो इसमें देखिए ये ये चौथा आंसर होगा इसका। अगला, निकटतम पड़ोसी विश्लेषण तकनीक का प्रयोग सबसे पहले कहाँ किया गया था? तो ये बोटनी में किया था सबसे पहले, वनस्पति शास्त्रियों द्वारा। तो ये आएगा इसका बोटनी। अगला क्वेश्चन, भूगोल में गुरुत्व मॉडल जिसके निर्धारण हेतु प्रयुक्त होता है वह है। तो ये डिस्टेंस डीके गुरुत्व मॉडल दूरी ह्रास के लिए प्रयुक्त होता है। भूगोल में गुरुत्व संकल्पना यह भी कहलाती है, इसको इंटरेक्शन थ्योरी भी कहते हैं, अन्योन्य क्रिया सिद्धांत। तो इसमें उलमान उलमान महोदय का प्रमुख नाम आता है इंटरेक्शन थ्योरी में, पर्यावरण भूगोल से संबंधित है ये। अगला, ये एक मैट्रिक्स दी गई है, नहीं इसमें मैट्रिक्स नहीं है, स्थानिक बिंदु यादृच्छिक प्रतिचयन का दिया गया आरेख है। ये देखिए, spatial point random sampling is. तो इसमें कौन सा आरेख पूछा है, देखिए ये समान अंतराल पे अलग अलग बिंदु दिए गए हैं, साधारण है, समावेशी है, स्तरित है, तो कौन सा है ये? तो ये देखिए सिस्टमेटिक है, ये क्रमबद्ध दिया है, सिस्टमेटिक। अगला, विकास ध्रुव शब्द का अभिकलन किसके द्वारा किया गया था? तो ये फिर से आ गया इससे रिलेटेड क्वेश्चन, ये पेरोक्स महोदय का ही है, विकास ध्रुव की अवधारणा। अगला क्वेश्चन, सामाजिक क्षेत्र विश्लेषण तकनीक, सामाजिक क्षेत्र विश्लेषण तकनीक किसने प्रतिपादित की है? तो ये ई सेव की, तीसरा आंसर होगा ये। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कृषि उत्पादकता मापन की विधि कौन सी नहीं है?
तो इसमें प्रति इकाई क्षेत्र उत्पादन, क्रमबद्ध गुणांक और आगत निगत अनुपात। तो ये मूल्य के संदर्भ में उत्पादन, ये पहला आंसर है, ये नहीं है, नहीं है पूछा है। अगला, निम्न में से कौन सी गतिविधि सभी व्यवसायों से प्रभावित होती है? अच्छा क्वेश्चन है। तो परिवहन सेवाएं सभी व्यवसायों से प्रभावित होती हैं। अगला क्वेश्चन, एक निदर्श या तो एक सिद्धांत, एक नियम, एक परिकल्पना या एक संरचनाबद्ध विचार है। तो मॉडल की ये परिभाषा किसने दी? मॉडल, प्रतिमान या निदर्श। मॉडल की ये परिभाषा स्किलिंग महोदय ने दी थी। दूसरा आंसर होगा इसमें। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी यातायात के संचालन में सम्मिलित लागत नहीं है? तो ये है अवस्थिति लागत, लोकेशनल कॉस्ट्स। लागत नहीं है पूछा है, तो वहन लागत है ये, ओवरहेड कॉस्ट और अंतरण लागत ये तो है ही, अवस्थितिक लागत नहीं है। अगला, निम्न में से किनारों का शीर्ष से अनुपात क्या होता है? तो किनारों से का शीर्ष से अनुपात, ये देखिए, ये एजेस टू वर्टेक्स परिवहन भूगोल का क्वेश्चन है ये, इसको बीटा सूचकांक आएगा इसका आंसर, बीटा सूचकांक। इससे पहले क्वेश्चन आया था जिसमें अधिकतम संभावित केंद्र कितने हैं और परिपथ कितने हैं, उसका अनुपात होता है वो अल्फा सूचकांक होता है, और ये एजेस टू वर्टेक्स का रेशियो होता है बीटा सूचकांक। अगला, उत्पादन की राजनीति व उपभोग की राजनीति शब्दों का प्रयोग किस विद्वान द्वारा किया गया था? अच्छा क्वेश्चन है, सैंडर्स ने किया था ये। Politics of production and the politics of consumptions, उपभोग और उत्पादन की राजनीति सैंडर्स महोदय का। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा देश एक नृजातीय राष्ट्र राज्य का स्वीकार्य उदाहरण नहीं है पूछा है। तो आइसलैंड, ब्रिटेन, डेनमार्क और पोलैंड, पोलैंड, डेनमार्क ये दिया है। तो नृजातीय राष्ट्र राज्य का उदाहरण नहीं है। आइसलैंड है, डेनमार्क है, पोलैंड है, ब्रिटेन नहीं है। अगला, a geography of social wellbeing in the United States of America नामक ग्रंथ किस विद्वान ने लिखा था? ये डीएम स्मिथ का ग्रंथ है, नामक ग्रंथ, ये बुक लिखी थी, a geography of social being the United State of America. Christaller के अनुसार दो निम्नतम निम्नतम स्तरीय केंद्रों के मध्य दूरी होती है।
लोवेस्ट ऑर्डर सेंटर्स निम्नतम स्तरीय केंद्रों के मध्य की दूरी है चार दशमलव तीन पाँच मील होगी। अगला क्वेश्चन, निजी परिवहन लागत नहीं है, पथ लागत, एकांतरण, परिचालन और सामाजिक दिया है। तो पथ लागत, एकांतरण, रनिंग, ये सामाजिक लागत, ये निजी परिवहन लागत नहीं है। अगला, लोरेंज वक्र जिस माप की रेखिक अभिव्यक्ति है। लोरेंज वक्र से संबंधित क्वेश्चन काफी बार आता है। तो इसमें देखिए लोरेंज वक्र का ये जो क्वेश्चन है ये RPSC ने डिलीट कर दिया है। अगला है, संघीय व्यवस्था जिस परिस्थिति में अधिक उपयुक्त है वह है, तो इसमें आएगा सुस्पष्ट प्रादेशिक अभिव्यक्तियां। और 149 चितमिन है, तो चितमिन स्थानांतरित कृषि को कहते हैं जाम्बिया में। और लास्ट का क्वेश्चन, कास गई प्रवास करते हैं जेग्रोस पर्वत से फारस की खाड़ी के तट के मध्य। तो ये RPSC द्वारा आयोजित 2016 में ऑनलाइन एग्जाम हुआ था, भूगोल विषय का दूसरा पेपर, सेकंड पेपर RPSC की जो फाइनल की है उसके अनुसार हमने हल किया है। इसमें कोई अगर गलती हो तो आप मुझे ज़रूर बताएं। पहला पेपर अपलोड कर दिया है मैंने, अलग-अलग टुकड़ों में है। ये दूसरा पेपर पूरा 150 क्वेश्चन हल कर लिए हैं। इसके बाद थर्ड पेपर है जो जीके का है, वो भी अपलोड करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आप अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें ताकि पुराने पेपर वो हल कर पाएँ। तो बहुत-बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद।